बाइस्वी पृतिग्या में परमपुजे बहुदी सत्थ बाबसाब डॉक्टर अम्बेटकरजी ने कहा है कि मैं आज से अपने जीवन को बहुत धर्म के सिक्षाओं के अंसार ही चलाओंगा मैं उनका पालन करूँगा तो आपने देखा ये शुरू से पहली पृतिग्या से लेकर और 22 में पृतिग्या तक जो भी बाबसाब ने बताया है अपनी 22 पृतिग्याओं में उन्होंने पुराने हिंदु धर्म को छोड़कर एक नए जीवन की शुरुआत करते हुए बहुत धर्म की दीख्षा ली और वही सब कोच उन्होंने अपने अनुयाईयों को यानि हम सब के लिए शोशित पीड़ी समाज के लिए पूरे बहुजन समाज के लिए जिसका हजारों साल से त्रिसकार होता रहा जिसका हजारों साल से सोशन होता रहा उस सोशन से उसे मुक्ति मि जरूरी है कि वो अपने जीवन को भगवान बुद्ध के बताए रास्ते पर चलाए बहुत धर्म की सिक्षाओं को ग्रहन करके बहुत धर्म की सिक्षाओं के अनुरूप उसके अनुसार अपने जीवन का यापन करे उसको आचरण में अपने आचरण में शामिल करे इसलिए भगवान इसलिए बापा साब डॉक्टर अमबेटकर ने कहा कि मेरी 22 में पृतिग्या है कि मैं अपने जीवन को बौद धर्म के सिध्धानतों के अनुसरूप बौद धर्म के सिक्षाओं के अनुसरूप चलाऊंगा उसका आचरन करऊंगा तो इस तरह से बापा साब डॉक्टर अमबेटकर की 22 पृतिग्याएं हम सब को अपना जीवन बौद धर्म के अनुसर यापन करने के लिए उसके आचरन करने के लिए उन्होंने दी और मैं ये मानता हूँ कि अगर हम सचे अनुयाई हैं बापा साब डॉक्टर अमबेट करके मैंने पुजारी नहीं का बापा साब की पूजा करने की जरूरत नहीं है बापा साब का अनुयाई बनने की जरूरत है और जिस दिन हम बापा साब के सचे अनुयाई बन गए उस दिन निश्चित रूप से हम अपने पुराने धर्म को छोड़कर बहुत धर्म के सिक्षा गरहन करेंगे दीख्षा गरहन करेंगे और अपने जीवन को बहुत धर्म के सिक्षाओं और सिध्धानतों के अनुरूप चलाएंगे अपने जीवन में अबने आचरण में उस सिक्छाओं को लाएंगे बस मेरा यही कहना कि हमें उस सिक्छाओं के अनुरूप ही बाभा साब के बाइस पर्तिग्याओं के अनुरूप अपना जीवन चलाना चाहिए